इस्तखार गोट फार्म महापुर गाजीपुर। मेरा मोबाइल नंबर है seven three nine eight five zero double nine eight four. आज जो मैं टॉप जिस टॉपिक पर बात करना चाह रहा हूँ, वो टॉपिक है बकरी पालन में नब्बे परसेंट लोग फेल क्यों हो जाते हैं? फेल होने का कारण क्या है? किस वजह से बकरी पालन कैसे करते हैं लोग नब्बे परसेंट फेल हो जाते हैं और दस ही परसेंट सफल होते हैं? ऐसे क्या कारण है कि ये लोग फेल हो जाते हैं? पहला कारण ये है कि ये जो राजस्थान से बकरियाँ आती हैं, डीलर से या ट्रेडर से या ब्रोकर से जानवर लोग ख़रीद लेते हैं और ब्रोकर जो होता है वो P P R E T F M D का कोई वैक्सीन लगा हुआ नहीं होता, वो जंगलों से आती है चरने वाली बकरी, स्टाल फीडिंग में ला के रखेंगे तो आप परेशानी का आपको झेलना पड़ेगा। दूसरी बात, आपको नॉलेज की कमी, नॉलेज की कमी, आप ट्रेनिंग न लेने के अभाव की वजह से ऐसे आप नब्बे परसेंट फेल होते हैं। आज की बकरियाँ जो हैं, आप इसको जब तक डीवर्मिंग नहीं करेंगे तब आपकी ग्रोथ इस बकरियों में नहीं आएगा। ग्रोथ करने के लिए आपको डीवर्मिंग करना बड़ा ज़रूरी होता है। इन्हें कैसे रखें, किस तरह से इनमें दाना खिलाएँ, ये सब आपको जानकारी होनी चाहिए। और बकरियों को कब कब टीका लगना चाहिए वो आपको जानकारी होना चाहिए। और बकरियों में सबसे ज़्यादा जो परेशानी आती है वो इनको पीपीआर का शिकार हो जाते हैं। पीपीआर का शिकार हो जाते हैं, इनको लैट्रिन बहुत आने लगता है। लैट्रिन बहुत आने लगने की वजह से बकरियाँ बहुत हैं, बहुत बहुत कमज़ोर हो जाती हैं। इसका आपको प्रॉपर ढंग से मेडिकल ट्रीटमेंट आपको होना चाहिए। अगर आप ट्रेनिंग ले लिए रहेंगे, सब आपकी जानकारी आपको रहेगी, जानकारी रहेगी कौन सी दवा कब देना है, कौन सा दवा कब नहीं देना है, सब जानकारी होना चाहिए। आपके फार्म में कौन कौन सा दवा होना चाहिए वो सब आपको जानकारी होनी चाहिए। आप जैसे कि हमारे हमेशा गोट फार्म हमारे पास बकरियों के लिए आ, कई दवाएँ हम अपने फार्म पर रखते हैं। पहला दवा जो है नक्स का रखते हैं, एकोनाइट रखते हैं, बार्निया रखते हैं और फाइव फॉस रखते हैं, कैल्शियम की दवा रखते हैं और कालमेघ रखते हैं, लाइकोपोडियम रखते हैं। लाइकोपोडियम एक दवा होती है लीवर टॉनिक, वो सबसे अच्छी होती है। तो ये सब आप दवा आपके फार्म पर रहना चाहिए। दूसरी बात है कि इसको जैसे कि आपके बकरियों पर हमेशा हमेशा जब ढील पड़ जाती हैं, जुआँ हो जाते हैं। एक कारण ये भी है कि आपकी बकरियों की जो लॉस होते हैं और आप नब्बे परसेंट लोग फेल होते हैं। इसको समय समय पर आपको हाईटेक इंजेक्शन भी लगवाना ज़रूरी होता है। इस तरह से आप बकरी पालन करेंगे, नब्बे परसेंट जो फेल होते हैं वो फेल नहीं होंगे। आपको इस बात का सब ध्यान रखना होता है। इनके हरा चारा कब देना है, हरा चारा भी इनको उचित मात्रा में आपको रखना पड़ेगा। एक नंबर हरा चारा आप रखिए। उसके बाद स्वच्छ पानी दीजिए। जो दाना भूसा आप दे रहे हैं वो सही मात्रा में और सही रहना चाहिए। मतलब कि अब ऐसा नहीं कि भूसा बेकार ही हो वही दो, दाना थर्ड क्लास का दो, ये नहीं, उसमें भी क्वालिटी आप मेंटेन करके रखिए, तब जाके आपको आप बकरी फार्म में सक्सेस होंगे, सक्सेस होंगे। जो चीज़ हम बताएँ आप ध्यान से सुनिए और इसको करिए, जब आप सक्सेस होंगे। और <coughs> ज़्यादा जानकारी लेने के लिए हमारे मोबाइल नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। आप बकरी के बारे में हम डिटेल आपको बता सकते हैं। आपको अगर टीका P P R F M D नहीं मिलता है, हमसे संपर्क करिए, वो भी आपको मिल जाएगा। और वैसे हमारे फार्म पर हमेशा उपलब्ध रहता है। दूसरी चीज़ ये दूसरी चीज़ है कि हरा हरा चारा का बहुत प्रबंध आप रखिए। हरा चारा नहीं है, प्रेग्नेंट बकरी को कैसे ध्यान रखना है, ये सब आपको जानकारी होगा, तभी आप जाके नब्बे परसेंट सक्सेस होंगे। वैसे नब्बे परसेंट फेल होने का यही कारण है और दूसरा कारण नहीं है। ब्रोकर से जानवर खरीद लेना और जानवर को अच्छी प्रजाति का चुनाव न करना, ये सब कारण है, इसीलिए नब्बे परसेंट लोग फेल होते हैं। मैं यही वीडियो अपना समाप्त करता हूँ। मेरे आ, मेरे वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा भाई, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिए। Thank you भाई।